देखिए सोने की factory में सोने के जेवर कैसे बनाए जाते हैं। सोना, इस शब्द को लेके दिमाग में आते हैं कई सारे सवाल। आखिर क्यों सोना है इतना महंगा और कैसे बनते हैं इतने महंगे महंगे गहने? दरअसल दोस्तों, सदियों से दुनिया सोने के पीछे भागती रही है और आज भी भाग रही है, और भागे भी क्यों ना। सोना है जो इतना कीमती धातु। हम सब ये जानते हैं कि सोना बहुत ही महंगा धातु है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे मिट्टी से निकलकर सोना अपने असली रूप में आता है, कैसे बनते हैं सोने के बिस्कुट, जेवर, चेन और सोने के सिक्के। सोना अमेरिका, एशिया और अफ्रीका में अधिकतर पाया जाता है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा सोने का उत्पादन चीन में होता है। यहाँ पूरी दुनिया का 14% सोना निकलता है। अगर बात करें भारत की तो कर्नाटक में एक सोने की खान थी, जिसमें से साल 1956 से साल 2001 तक लगभग 9 लाख किलो सोना निकाला गया। पर साल 2001 में कर्नाटक के कोलार gold माइंस को बंद कर दिया गया, क्योंकि इसमें से सोना निकलना ही बंद हो गया। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि आखिर सोने के बिस्किट, चैन, कंगन और सिक्के कैसे बनते हैं। Gold biscuit. सोने के बिस्किट बनाने के लिए सोने को एक भट्टी में पिघलाकर उसे छोटे छोटे टुकड़ों में डाला जाता है। फिर उन छोटे छोटे दानों को तोला जाता है और हिसाब से जितने भी ग्राम का सोने का बिस्किट बनाना होता है उस हिसाब से सोने के छोटे छोटे मोतियों को बिस्किट के आकार में भर दिया जाता है। मोतिया को बॉक्स में भरने के बाद उन्हें हीटिंग मशीन में डाला जाता है। ये मशीन उन छोटे छोटे मोतियों को एक बिस्किट का रूप दे देती है। इसके बाद इन बिस्किट्स को पानी में डालकर ठंडा किया जाता है और ऐसे ही सोने का बिस्किट तैयार हो जाता है। अब इस बिस्किट पे कंपनियां अपनी मोहर और सोने के बिस्किट्स का वेट वगैरह प्रिंट करती है, जिसके बाद वो बिस्कुट मार्केट में बिकने के लिए बिल्कुल रेडी होता है। Gold chain making process. दोस्तों, आप सभी ने कभी ना कभी तो gold की चैन देखी ही होगी। gold चैन पहनने के लड़के और लड़कियां दोनों ही बहुत शौकीन होते हैं। पर क्या आपको पता है कि आखिर इतनी खूबसूरत खूबसूरत चेन्स बनती कैसे हैं? दोस्तों, अपने दादा दादी से अगर आपने कहानी सुनी होगी तो आपको पता होगा कि पहले के समय में सोने की चैन हाथों से बनाई जाती थी। इसको बनाने के लिए कारीगर सबसे पहले सोने के कच्चे मटेरियल यानी छोटे छोटे मोती को तोलकर उन दानों को एक भट्टी में डालकर आग से पिघलाते हैं और सोने पिघलाने के बाद उसको आग से निकालकर ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद वो सोना मोटी पट्टी या छड़ में तब्दील हो जाता है। उसके बाद इस पट्टी को एक रोलर में डालकर एक लंबे छड़ का आकार दिया जाता है और फिर सोने की छड़ को दूसरे रोलर मशीन में डाल के निकाला जाता है, जो इस मोटे छड़ को एक मोटे तार का रूप दे देती है। इसके बाद इस तार को लोहे के छड़ पर गोल गोल लपेट दिया जाता है और ऐसे ये सोना एक स्प्रिंग का रूप ले लेता है। स्प्रिंग के रूप में ढलने के बाद उसे रिंग के अलग अलग टुकड़ों में बांट दिया जाता है। इसके बाद इन गोल टुकड़ों को आपस में चैन की तरह जोड़ा जाता है। इन टुकड़ों को जोड़ते समय बीच बीच में आग से पिघलाकर इनके जोड़ बंद किए जाते हैं और ऐसे ही करके एक पूरी चैन बना दी जाती है। इसके बाद इस चैन को एक मशीन में लगाकर अच्छे से घुमाया जाता है ताकि ये एक अच्छे से डिजाइन का रूप ले ले। चैन बनने के बाद इसे एक केमिकल में डुबोया जाता है, जिससे इन चैनों में एक बेहतरीन चमक आ जाती है और आखिर में इन चैनों में एक नेकलोक लगा दिया जाता है और ये चैन पहनने के लिए तैयार हो जाती है।
लेकिन दोस्तों, आज के दौर में सोने की चैन बनाने में कोई ज्यादा मेहनत नहीं लगती, क्योंकि सोने की हजारों लाखों चैन मशीनों की मदद से चुटकियों में बनाई जा रही है। फैक्ट्रियां सोने की jewelry बनाने के लिए सबसे पहले सोने के कच्चे मटेरियल को एक मशीन में डालकर उसे एक वायर यानी तार के रूप में कन्वर्ट कर लिया जाता है और इस सोने के तार के साथ साथ इसे रोलर पे लपेट के इकट्ठा भी कर लेते हैं। इसके बाद इन तारों को अगली मशीन में डाल दिया जाता है, जहां ये मशीन इन सोने के तारों को ऑटोमेटिक सोने की चैन बनाती जाती है। तारों को मशीन में डालने से पहले उन मशीन्स में कंप्यूटर की मदद से डिजाइन को फीड किया जाता है और फिर ये मशीन अपने आप ही सोने की चैन बनाती चली जाती है। मशीन में चैन बनने के साथ साथ इसे रोलर पे लपेटा भी जाता है। चैन्स बन जाने के कारण वर्कर्स द्वारा इन लंबी लंबी चेनों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया जाता है और गले में पहनने के लिए इनमें नेकलॉक लगा दिया जाता है। पूरी तरह से रेडी होने के बाद इन चैनों को एक केमिकल में डाला जाता है, जिससे ये सभी चैन्स चमकदार और खूबसूरत बन जाती है। Next is gold necklace making process. दोस्तों, दुनिया में शायद ही कोई औरत हो जिसे सोने की चेन या उससे बना हार पहनना ना पसंद हो। लेकिन क्या आपको पता है कि ये सोने के खूबसूरत हार बनते कैसे हैं? आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये हार किसी मशीन से नहीं बल्कि हाथों से बनते हैं। ये बस हाथों की कारीगरी है। इसमें काफी बारीक काम होता है जो कि मशीनों के बस की बात नहीं है। सोने के हार को बनाने के लिए कारीगर सबसे पहले सोने का कच्चा मटीरियल यानी कि सोने की चैन या सोने का तार आदि जैसे सामान लेकर हार बनाना चालू कर देते हैं। हार को पूरा बना लेने के बाद वो उस पे चिपकने वाला कोई केमिकल डाल देता है, जो कुछ देर बाद सूख के एक मोटी परत का रूप ले लेता है। इसके बाद हार को आग पे रख के मुलायम किया जाता है, जिसके बाद उस पे चढ़ी परत भी आराम से हट जाती है और तब जाके हार पहनने के लिए एकदम तैयार हो जाता है। Laser cutting machine. दोस्तों, ये एक बड़े कमाल की मशीन है। ये मशीन अपने लेजर की मदद से सोने की शीट पे कटिंग करती है। अगर आपको सोने का कोई भी सुंदर डिजाइन बनवाना हो या पत्ते का डिजाइन कुछ भी बनवाने के लिए आपको बस उस डिजाइन को कंप्यूटर में फीड कर देना है और फिर मशीन के अंदर एक gold शीट का छोटा सा टुकड़ा रख देना है। इसके बाद ये मशीन ऑटोमेटिकली ही आपका मनपसंद डिजाइन सोने की उस शीट पर बना देगी। है ना ये कमाल का तरीका? कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि कैसा लगा ये तरीका आपको। Gold bracelet making process. दोस्तों, सोने के कंगन को बनाने के लिए सबसे पहले पुराने सोने को भट्टे में डाल के गर्म किया जाता है। फिर पिघले हुए सोने को एक फ्रेम में डालकर इसे एक पत्ती का आकार दिया जाता है। उसके बाद पहले तो सोने की इस पत्ती को पीट पीट कर पतला किया जाता है और फिर उस पत्ती को रोलर मशीन में डाल के खूब तबीयत से पतला किया जाता है, जिससे वो और लंबी हो जाती है। उसके बाद दोनों पत्तियों को जोड़कर उनको गर्म करके मिला दिया जाता है। फिर इन कंगन को गोल फ्रेम में डालकर कंगन के आकार में मोड़ दिया जाता है। इसके बाद इन कंगन को आग का प्रेशर मारकर और एक केमिकल मशीन में डालकर खूबसूरत बना दिया जाता है। अब बात आती है इन प्लेन कंगन पे डिजाइन बनाने की। इन कंगन पे डिजाइन बनाने के लिए सीएनसी मशीन की मदद ली जाती है। ये मशीन कंगन को किसी भी तरह का खूबसूरत डिजाइन दे सकती है। कंगन पे डिजाइन बनाने के लिए पहले उस डिजाइन को कंप्यूटर में फीड करना पड़ता है और फिर सीएनसी मशीन ऑटोमेटिकली ही कंगन पे डिजाइन बना देती है। And last is Gold coin making process. Gold coin यानी सोने का सिक्का बनाने के लिए सबसे पहले सोने की ईंट को गर्म भट्टे में डालकर पिघलाया जाता है और पिघलाने के बाद इस सोने को पतली पट्टी में डाल दिया जाता है और फिर मशीन की मदद से इनके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए जाते हैं और फिर इन्हें रोलर मशीन में डालकर और पतला किया जाता है। इसके बाद इन सभी सोने की पत्तियों को मशीन में लगाकर इन्हें सिक्के के आकार में काट दिया जाता है और आखिर में इन सभी सिक्कों का वजन चेक किया जाता है और उन्हें बॉक्स में रख दिया जाता है। तो कुछ यूं तैयार होते हैं सोने से बने ये आइटम्स।